हेलो फ्रेंज्ड वेल्कम बैक टू माइ चैनल कि आजक्ट जो रिक्वायर्मेंट है वो सौदी अर्भय कारायमेंट है और सौदी अर्भय के अंदर क्या चीज़ कार्य कई यह पता आपको तो भीडियू पूरा देखिए हे जुब करच चीह मुझे साथी अर्वियार रियाद के लिए फ्यूल फ्यूलर वर्कर चीए यानि के डीजल भरने वाला काम है यह ट्रेंड में डीजल भरने वाला काम रहेगा रेलवेई स्टेशनों में आपको काम करना है रेलवेई स्टेशन में आपको रहकर डीजल ट्रेंड के अंदर भरना है ठी और 9 गंटे के अंदर आपको जितने बार बोले जाएंगे, आउड़र दिया जाएगा उतने बार आपको ये काम करना है, ठीक है, ट्रेन इस्ट्रेशनों में आएगी, डीजल भरने के लिए बोलेंगे, वो आपको भरना पड़ेगा, ठीक है, तो बहुत ही अच्छा जोब है इस जोब के लिए अगर कोई भी बंदा अगर रेडी होता है, तो ये बहुत अच्छा कम से कम 50 पलस इसमें सेलरी मंतली वो आएगा, उसको ठीक है, इसका जो सेलरी है, वो पंदर सो है, और इसमें कैसा है, खाना आपको रेलो एस्टिशनों में मिल जाता है, इदर उदर से और अगर नहीं मिलेगा खाना तो खाना बनाने का पूरा सुभीदा आपको दिया जाएगा, यहाँ बाई यहाँ पर खाना बनाने का पूरा सुभीदा है, ठीक है, तो ये सब खाना मिल जाएगा आपको भार से, सेलरी जो आपका है वो पंदर सो हो रहेगा, ठीक है, और न इसमें साइड इंकम आपका बहुत अच्छा रहेगा लेकिन इसमें बंदा मुझे एजुकेटर चाहिए पासपोट कोईसा फिरेगा चलेगा थोड़ा बहुत जानकरी होना चाहिए उसको कल्कुलेशन करना और कंप्यूटर चलाना अगर आता है तो बहुत अच्छा है थोड अगर आप जाना चाहते हो तो ड्राइविंग लाइसन पहले बनवा लिजे और इस जॉब के लिए अपलाइक कर दीजिए ठीक है पासपोट इसमें दोनों चलेगा पचीस से लेकर के 35 साल का उमर तक बंदा जा सकता है और रूम मेडिकल जो भी रहेगा ये अपना कंपणी की तरफ से रहेगा रूम मेडिकल ट्रांसपोटिशन परवाइड बै कंपणी की तरफ से है और ज्यादा जानकर ये गर चीह रहेगा तो जो नंबर फलस हो रही है आप उस पर कॉंटेक कीजिए आपको सारा चीज बताया ठीक है इसमें क्या खर्चा है और कैसे काम स्टाट करना ये सारा चीज आपको मैं बता दूंगा तो नंबर पर कोल कीजिए इंशानल अगर आपको जाने का रहेगा तो पंद्रह से बीजिन के अंदर आपका वीजा लगवा दूंगा मैं ठीक है तब तक के लिए बाई कर दो अ, कर दो क áया कि, कर दो चका है